श्राद मास की आमस्ती थी के दिन पित्र अमावस्या के दिन पवित्र दिन सोमनात महादेव के सनिग्द में त्रवेनी संगा में बहुत तादाद में भक्तों ने स्नान करके पित्र तरपन करने के बाद भगवान श्री सोमनात महादेव के दर्शन करके पुन्न लिया आर्वी समुद्र के तट पर विराजमान श्री सोमनात महादेव का सबसे पहला जो तिलिंग माना जाता है ऐसे में इस पवित्र धरती पर करश्ण भगवान ने कई यादमों वंश के उद्दार के लिए पवित्र त्रवेनी संगम तट पर शाद कर्म किया था यही हिरन कपिल और स्वरसती नदियों का संगम होता है ग्रश्ण भगवान ने खुद का देहुत सर्ग यहीं किनारे पर किया था इसलिए सास्त्रों में पांच तीर्थ छेत्रों में उत्तम तीर्थ प्रवास छेत्र कहा गया है इस आमास पर पवित्र नदी में स्टनान करने के लिए अप गरी सोमनात पर प्राचितीत में हजारों भक्तों ने स्टनान करकर इसका लाब लिया गरी सोमनात से ये थी राम जी मनियार की रिपोर्ट